कुरकुरी क्रिस्पी भिंडी बनाने की कोशिश सभी करते हैं, लेकिन वो कुरकुरी बने ना बने वो अलग बात है। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी कुरकुरी क्रिस्पी भिंडी बनाने की रेसिपी लाया हूं जो पंद्रह दिन तक कुरकुरी रहेगी। आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, दो से तीन बातें ऐसी है जो एकदम भिंडी को कुरकुरी रखेगी। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। पहली बार चैनल देख रहे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो लाइक शेयर कीजिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king, मैं हूं सोहन शर्मा। चलिए शुरू करते हैं कुरकुरी भिंडी बनाना। ये 300 ग्राम भिंडी है। सबसे पहली बात का ध्यान रखना आपको, भिंडी जो लो आप कुरकुरी भिंडी बनाने के लिए, वो बड़ी बड़ी भिंडी लेनी है आपको, मोटी मोटी थोड़ी पकी हुई सी भिंडी लेनी है, कच्ची वाली छोटी भिंडी नहीं लेनी है आपको। अच्छे से भिंडी को पहले पानी में डुबो डुबो कर वॉश कर लीजिए, ठीक है। अच्छी तरीके से भिंडी को वॉश करने के बाद आप भिंडी को एक सूती कपड़े के ऊपर रखिए और भिंडी को इस तरीके से साफ कर लीजिए और सुखा लीजिए। भिंडी जब अच्छे से पानी सोख जाए भिंडी का, भिंडी एकदम ड्राई हो जाए, पानी ना रहे, तब आपको भिंडी की कटिंग करनी है। आगे पीछे से थोड़ा थोड़ा सा नोक हटा देना है। फिर ऐसे लंबे तरीके से भिंडी के, एक भिंडी के चार पीस कर देना है। ज्यादा बड़ी हो तो पांच से छह पीस कर सकते हैं। अगर इसके अंदर बड़े बीज है तो वो निकल जाएंगे अपने आप। इस तरीके से बीज को निकालना ही बेटर है, नहीं तो आप इस तरीके से भिंडी को थोड़ा ऐसे मसल लीजिए ताकि बीज जो है वो नीचे रह जाएंगे और भिंडी को फिर अपने हाथों से ऐसे दूसरे बर्तन के अंदर निकालिए। ये बड़े-बड़े बीज जो है वो सारे पीछे रह जाएंगे। तो ध्यान रखिए, इस तरीके से भिंडी आपको रेडी कर लेनी है। उसके बाद भिंडी के अंदर आपको वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर डालना है, ये जरूरी है, नहीं तो काली काली बनेगी। और उसके बाद एक बड़ी चम्मच कॉर्नफ्लोर डालना है 300 ग्राम भिंडी के अंदर, और दो बड़े चम्मच बेसन डालना है। बस इतना ही करना है, नमक अंदर नहीं डालना है। ध्यान रखिए, यही गलती करते हैं हम, नमक अंदर डालेंगे तो bhindi fry होने के बाद भी नरम हो जाएगी एक डेढ़ घंटे के बाद। भिंडी को अच्छी तरह मिला के 10 से 15 मिनट रख दीजिए। बीच बीच में भिंडी को इस तरीके से पलटते रहिए ताकि भिंडी की जो नमी है उससे बेसन भिंडी के अच्छे से लिपट जाए और नमी से बेसन एकदम भिंडी के चिपक जाए। इधर मैंने कढ़ाई चढ़ाई है धीमी मीडियम आंच पे, उसमें मैंने 300 ग्राम फ्राई के लिए तेल चढ़ाया। जैसे ही तेल गर्म हो गया तो भिंडी आपको इस तरीके से डाल देनी है। दो से तीन बार में भिंडी आपको फ्राई कर लेनी है और शुरू में आपको गैस हाई मीडियम आंच पे रखना है, उसके बाद धीमी आंच पे कर देना है। देखिए भिंडी डालने के बाद जब ये झागे झागे से थोड़े कम हो जाए तब पलटिए उसको। उसके बाद इस तरीके से आप थोड़ी देर पलटते रहिए और जब ये झाग बिल्कुल भी कम हो जाए, गैस को हाई मीडियम आंच पे रखिए और झाग जब बिल्कुल कम हो जाए तब धीमी मीडियम आंच पे गैस को कर दीजिए और इस तरीके से भिंडी को फ्राई होने दीजिए। ध्यान रखिए यहाँ पे bhindi fry हो तब भिंडी काली ना हो, नहीं तो कड़वी हो जाएगी।
इस तरीके से देखिए बिल्कुल झागे झागे कम हो गए हैं और धीमी मीडियम आंच पे मैं इसको फ्राई कर रहा हूँ। इस तरीके की जब भिंडी रहे, देखिए बिल्कुल भी झागे नहीं उठ रहे, इसका मतलब भिंडी एकदम फ्राई हो गई है, तब इसको निकाल लेनी है। ज्यादा भिंडी को काली नहीं करनी है, नहीं तो भिंडी खाने में कड़वी लगेगी। इसी तरीके से सारी भिंडी आपको फ्राई करके तेल से निकाल लेनी है। धीमी मीडियम आंच पे ध्यान रखिएगा। दूसरा पावा डाल देता हूँ। इसी तरीके से सारी भिंडी मैं फ्राई कर लूंगा और एकदम क्रिस्पी बनेगी। देखिए कितनी शानदार लग रही है एकदम। ये पंद्रह दिन तक क्रिस्पी रहेगी। किस तरीके से रहेगी, आप भिंडी में मसाला डाल के मिला के ठंडी हो जाए तो भिंडी को जीप लॉक वाली पॉलीथीन में डालिए। स्वाद अनुसार नमक डालिए, यहाँ थोड़ा सा ही नमक डालना है, ध्यान रखिए। यहाँ पे इसके अंदर ज्यादा नमक नहीं डलता। और वन फोर्थ लाल मिर्ची पाउडर डाल रहा हूं मैं, बच्चों के लिए बना रहे तो कम डालिए। और ये वन फोर्थ छोटी चम्मच अमचूर पाउडर डाला है मैंने। और इसी के साथ थोड़ा सा गरम मसाला डाल रहा हूं मैं, बस यही मसाले डालने हैं। बच्चे अगर चाहते हैं, बच्चे अगर पसंद करते हैं तो आप मैगी मसाला थोड़ा सा डाल सकते हैं इसके अंदर। अच्छे से मिला लीजिए। और सफर में जा रहे हैं तो आप ये भिंडी बना के ले जाइए, बहुत काम की चीज है, बहुत ही टेस्टी लगेगी और एकदम कुरकुरी रहेगी। जीप लॉक के अंदर डाल के अच्छे से रखिए पैक करके, बिल्कुल कुरकुरी रहेगी भिंडी। तो इस तरीके से बनाइए, खाइए। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए। बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता।